फ़िल्म देखकर आए हैं जवान फ़िल्म, इनसे बातचीत करेंगे कि कैसी लगी फ़िल्म और क्या फ़िल्म में जो डायलॉग है उसकी खूब चर्चा हो रही थी और ऑफ कैमरा महाराज जी भी इसकी चर्चा कर रहे थे।
सही बोला शाहरुख खान ने, उन्होंने सही बताया कि सवाल होनी चाहिए, सरकारों से सवाल पूछनी चाहिए, बिल्कुल सवाल होनी चाहिए कि जिनको मैं वोट दे रहा हूं क्या उस लायक हैं, ये हमारे विकास के बारे में सोच रहे हैं। चाहिए
मतलब उंगली का सही इस्तेमाल करना चाहिए कुल मिला के।
बिल्कुल बिल्कुल होनी चाहिए। जब हम ईवीएम को उंगली से दबाते हैं तो उसको पहले मुझे सोचना चाहिए कि मैं किसको वोट दूं। आज नज़दीक चुनाव है तो दो सौ रुपया जो है सिलेंडर का दाम आप घटा देते हैं और कम से कम बीसों बार जो है आप सिलेंडर का रेट बढ़ाते हैं। महंगाई चरम सीमा पे है, बेरोजगारी है, विकास के नाम पे केवल जुमला है, तो इस पे सवाल होनी चाहिए। है
तो सनातन खतरे में तो बताते हैं कि हिंदू खतरे में है।
देखिए, पचहत्तर साल खतरे में नहीं था, आज आपके हिंदुत्व की सरकार है, राष्ट्रपति आपके, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और सब कुछ आपके हैं। आज हिंदू खतरे में हो गया, हिंदुत्व खतरे में हो गया, आज तक खतरे में नहीं था, आज हिंदुत्व की सरकार है तो हिंदू ही खतरे में हो गया।
नमस्कार, मैं Danishanzar और आप देख रहे हैं पीआरबी। इस वक्त अयोध्या में मौजूद है और हमारे साथ बातचीत करने के लिए बाल योगी रामदास जी महाराज हैं। फिल्म देखकर आए हैं जवान फ़िल्म, इनसे बातचीत करेंगे कि कैसी लगी फिल्म और क्या फिल्म में जो डायलॉग है उसकी खूब चर्चा हो रही थी और ऑफ कैमरा महाराज जी भी इसकी चर्चा कर रहे थे। तो क्या कहेंगे, कुछ मैसेज देना देने की कोशिश फिल्म कर रही है, कैसी लगी?
देखिए, उसमें हमने देखा शाहरुख खान जी जो बोले कि नेताओं से सवाल किया जाए, और मैं देशवासियों से ये कहना चाहता हूँ कि वर्तमान में जो केंद्र में सरकार है, हम लोग सोचें और फिर इनसे सवाल करें कि ये साढ़े नौ सालों में हम लोगों के लिए क्या किया। आज नज़दीक चुनाव है तो दो सौ रुपया जो है सिलेंडर का दाम आप घटा देते हैं और कम से कम बीसों बार जो है आप सिलेंडर का रेट बढ़ाते हैं। महंगाई चरम सीमा पे है, बेरोजगारी है, विकास के नाम पे केवल जुमला है, तो इस पे सवाल होनी चाहिए और आपको भी सोचना चाहिए, सभी देशवासियों को सोचना चाहिए कि मैं जिस सरकार को वोट देने जा रहा हूं और वोट देने के बाद हम वोट दे रहे हैं, उसके बाद आज दो सौ रुपया घटा दिया गया, लेकिन क्या पिछले पाँच सालों कितने दो सौ रुपया बढ़ाया जाएगा इसके बारे में सोचिए। ये दो सौ रुपये के बारे में लुभावना में आके, इनके छलावा में आके आप देशवासियों ऐसा भूल मत करिएगा। आप सोचिए, सही बोला शाहरुख खान ने, उन्होंने सही बताया कि सवाल होनी चाहिए, सरकारों से सवाल पूछनी चाहिए, बिल्कुल सवाल होनी चाहिए कि जिनको मैं वोट दे रहा हूं क्या उस लायक हैं, ये हमारे विकास के बारे में सोच रहे हैं, हमारे क्षेत्र के विकास के बारे में, भविष्य के बारे में और लोगों के बारे में क्या सोच रहे हैं, महंगाई के बारे में सोच रहे हैं। बिल्कुल जायज़ है, सवाल होनी चाहिए।
मतलब उंगली का सही इस्तेमाल करना चाहिए कुल मिला के।
बिल्कुल बिल्कुल होनी चाहिए। जब हम ईवीएम को उंगली से दबाते हैं तो उसको पहले मुझे सोचना चाहिए कि मैं किसको वोट दूं।
मतलब जवान ने कई लोगों को जगा दिया और एक अच्छा मैसेज दिया कुल मिला के।
बिल्कुल मैसेज दिया। शाहरुख खान इस देश के बड़े जो है हीरो हैं और देश में ही रहते हैं, देश के हित में उन्होंने जो है नेताओं को जो है पब्लिक से जो है जगाने के लिए कि आप लोग जगिए और सोचिए तब वोट दीजिए।
तो अयोध्या के साधु जाग गए हैं अब संत।
बिल्कुल जाग गए हैं और जगे थे, लेकिन जो है कुछ आम जनमानस और जो लोग हैं छलावा में आ गए हैं और उन लोगों को नहीं समझ में आया। थोड़ी सी राशन पे और थोड़ा सा जो है पैसे अकाउंट में ये लोग बहक गए।
तो आप मानते हैं कि राशन, पाँच किलो राशन पे वोट तब्दील हो जा रहा है, राशन पे
बिल्कुल ऐसा चुक हुआ। जो गरीब जनता है, ग्रामीण क्षेत्र हैं, उनमें जो है पाँच किलो राशन देके, लेकिन हम भोली जनता या अपने नागरिकों से ये कहना चाहता हूँ कि एक तरफ पाँच किलो आपको राशन दे दिया जाता है, लेकिन आप तेल का रेट देखिए, मसाले का रेट देखिए, पेट्रोल का रेट देखिए, गैस का रेट देखिए, सब्जी का रेट देखिए, हर एक चीज़ महंगा है। तो वो बोझ मिला जुला के हमें आपके ऊपर वो पड़ता है।
तो ये बड़ा समझ में नहीं आया कि अयोध्या में भी फर्क पड़ रहा है महंगाई से, आपको भी महंगाई दिख रही है।
बिल्कुल देखिए, महंगाई अगर आम जनमानस को पड़ेगा, जनता को पड़ेगा, तो हम लोग भी उससे पीड़ित होंगे, क्योंकि यहाँ पे मठ मंदिरों में जो सहयोग राशि आती है, जो चंदा आता है या सो मदद आते हैं, आम जनमानस से ही सहयोग से स्थान चलता है। तो इसलिए अगर पब्लिक दुखी है और महंगाई से पीड़ित है तो हम लोगों को भी असर पड़ेगा।
तो आप अगर आपके हिसाब से अब मौजूदा जो सरकार है उसमें महंगाई है, रोजगार नहीं है, तो फिर ऑप्शन क्या ऑप्शन ढूंढ रहे हैं? इंडिया गठबंधन है जिसको सनातन विरोधी बता दिया जाता है, तो आप मानते हैं कि इंडिया गठबंधन के जो लोग हैं, Akhilesh yadav हो गए या फिर rahul gandhi हो गए, ये सनातन के लिए खतरा है?
देखिए, नीतीश जी हो गए, राहुल जी हो गए और श्री Akhilesh yadav जी हो गए, कहीं सनातन के खतरा नहीं है। सब लोग सनातनीय हैं, सभी लोग सभी धर्मों के सम्मान करते हैं। वो हिंदू धर्म से आते हैं, ये लोग भी पूजा पाठ करते हैं, यज्ञ अनुष्ठान करते हैं, धार्मिक अनुष्ठानों में जाते आते हैं। और नेता होने के बाद नेताओं के जीवन जो होता है ना, सार्वजनिक होता है, सभी के होते हैं। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि केवल हिंदू क्या जाए, muslim क्या ना जाए, सिख क्या ना जाए, इस ईसाइयों क्या ना जाए। वो नेता हो गए तो सबके हो गए। हम संत हैं, अपने माँ बाप और घर द्वार को सबको छोड़ दिए तो हम सबके हैं, इस पीठ के हैं, तो हम इस पीठ से जुड़े हुए सभी जाति धर्म के लोगों का मेरा सम्मान करना और सबका स्वागत करना मेरा कर्तव्य बनता है। इसी प्रकार से इस उत्तर प्रदेश के जो भी मुखिया है, इस देश का जो भी मुखिया होता है, प्रधानमंत्री होता है, तो उनका दायित्व तो है कि सबका साथ सबका विकास का जो नारा मोदी जी करते हैं, कहते हैं, तो सबको साथ लेके ही चलना, तभी तो ये नारा का जो है पहल हो सकेगा।
लेकिन आप अयोध्या में ये जो है मंदिर बन रहा है, जिस तरीके से कहा जा रहा है कि संतों की सरकार है, ये इस तरह के नारे लगते हैं कि हिंदू हितैषी सरकार है, तो वहाँ पे अगर आप जैसे संत उदास दिखते हैं महंगाई रोजगार के को लेकर के, तो बड़ी चिंता होती है क्योंकि साधु संतों की सरकार चल रही है और आप नाराज़ हैं।
देखिए, गोरक्ष पीठाधीश्वर श्री योगी आदित्यनाथ जी एक संत हैं,
इसलिए संतों की सरकार कही जाती है।
संतों की सरकार कही जाती है, लेकिन हकीकत ये है कि उस गद्दी पर बैठने के बाद वो मुख्यमंत्री हैं, वो सबके सरकार है, ठीक है, चाहे वो संत हो, चाहे गृहस्थ हो, चाहे जिस मजहब जिस जाति वर्ग का धर्म का हो, मुख्यमंत्री सबके होते हैं। तो संत का सरकार नहीं, लेकिन वो पीठ से महंत हैं, तो वो संत हैं, तो इसलिए कहा जाता है। और रह गई बात महंगाई से, तो महंगाई से हम भी पीड़ित हैं, तो हम कह रहे हैं सभी पीड़ित हैं, जो पीड़ित रहेगा वो कहेगा।
नहीं, जहाँ लोग सवाल करते हैं तो वहाँ मंदिर दिखाया जाता है कि मंदिर राम मंदिर बन रहा है, धारा वो 370 हटा दिए, इस तरह की बातें आती है, तो ये आपको जो है अपने तरफ लुभाती नहीं है इस तरह की बातें?
देखिए, राम मंदिर जो बन रहा है, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का भव्य दिव्य बन रहा है, मैं इसका भी स्वागत करता हूं। और सवा सौ करोड़ देशवासियों को, यहाँ तक कि muslim लोगों ने भी जो है उसमें चंदा दिया है, सहयोग किया है, तो इसलिए वो मंदिर ट्रस्ट के और कोर्ट के फैसले से
मतलब कुल मिला के सवाल ये है कि BJP को धन्यवाद आप नहीं कहेंगे, मोदी जी को धन्यवाद क्यों नहीं कहेंगे?
हम क्यों कहें भाई, मोदी जी का क्या श्रेय है? मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की धरती है, भव्य दिव्य राम मंदिर बन रहा है, हमको भी बहुत अपार है, खुशी है। लेकिन BJP ये राम मंदिर को बना के और राम मंदिर का शिलान्यास और पूजन करके, प्राण प्रतिष्ठा करके और चाहती है कि सत्ता में फिर से आए और अब अपने को फिर स्थापित करना चाहते हैं, तो ऐसा नहीं है। कब तक आप जो है धर्म के नाम पे जो है अपनी राजनीतिक रोटी सेकेंगे?
तो मंदिर मस्जिद ये मुद्दा नहीं रहेगा 24 के चुनाव में, ज़मीनी जो मुद्दा आप बता रहे हैं महंगाई वगैरह ये रहेगा आपके अनुसार।
बिल्कुल, देखिए अब क्या है ना, हमारे देश में जो है ज़्यादातर युवा है, लोग यंग है, नई पीढ़ियां हैं और सभी चाहते हैं कि रोज़गार मिले, विकास हो, महंगाई घटे, सुख सुविधा हो और साथ साथ धर्म भी हमारा है, धर्म को भी मानते हैं, धर्म भी सर्वश्रेष्ठ है, लेकिन ये भी ज़रूरी है।
तो सनातन खतरे में तो बताते हैं कि हिंदू खतरे में है।
देखिए, पचहत्तर साल खतरे में नहीं था, आज आपके हिंदुत्व की सरकार है, राष्ट्रपति आपके, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और सब कुछ आपके हैं। आज हिंदू खतरे में हो गया, हिंदुत्व खतरे में हो गया, आज तक खतरे में नहीं था, आज हिंदुत्व की सरकार है तो हिंदू ही खतरे में हो गया। आ? ऐसा नहीं है। क्या ये हिंदुस्तान है, जैसे इसको बता रहे हैं, बागेश्वर बाबा भी बोले कि हिंदू राष्ट्र बनाते हैं, तो अभी भी तो हिंदू राष्ट्र है, हिंदू राष्ट्र आज भी है, हिंदू राष्ट्र क्या नहीं है? सनातनीय रहते हैं, हिंदू राष्ट्र है, सभी लोग हिंदुस्तान बोला जाता है।
नहीं, अयोध्या से आप जिस तरह की मोहब्बत की बात कर रहे हैं ये तो काबिल तारीफ़ है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो ऐसे बयान देते हैं जिससे नूह जैसे इलाकों में दंगे भड़क जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसे होती है, नफरत की छुटपुट घटनाएं दिखती रहती है। तो ये क्या कहेंगे उसके बारे में जो लोग इस तरह के बयान देते हैं, और वो अयोध्या जहाँ एक चूंटी तक नहीं मरती है, उस अयोध्या को भी कहीं ना कहीं नाम हंसी कराते हैं, बदनाम करते हैं।
बिल्कुल, ये जो है कुछ अराजक तत्व लोग हैं और कुछ ऐसे नेता हैं जो कि अपने को हाईलाइट होने के लिए और राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए कुछ ऐसे लोग हैं, शरारत तत्व लोग जो है एक दूसरे को लड़ा के ही ऐसा काम करते हैं। उनका मैं घोर निंदा करता हूं, विरोध करता हूं। ऐसे किसी के बारे में और कहीं भी इस तरीके से किसी को आपस में लड़ाना और ऐसे दंगा फैलाना ये बहुत ही गलत है, ये निंदनीय है, ऐसा नहीं करना चाहिए।
ठीक है, rahul gandhi के चेहरे के बारे में क्या कहेंगे, क्योंकि कहा जा रहा है कि इंडिया जो गठबंधन है उसके एक मुख्य चेहरा rahul gandhi जो है वो हो सकते हैं, तो उनके चेहरे पे क्या आप संतुष्टि जाहिर करेंगे?
बिल्कुल, देखिए राहुल जी एक योग्य नेता हैं और इस देश के सबसे बड़े विपक्ष पार्टी के जो है नेता हैं राहुल जी हैं, नीतीश जी हैं, श्री Akhilesh yadav जी हैं। ऐसे बहुत इंडिया गठबंधन के बहुत योग्य नेता, बहुत से नेता हैं। ये तो इंडिया गठबंधन तय करेगी कि कौन प्रधानमंत्री बनता है, किसको बनाया जाता है, किसको चुना जाता है।
तो इंडिया गठबंधन से आपको आपत्ति नहीं?
कोई आपत्ति नहीं, किसी गठबंधन से मुझे कोई आपत्ति नहीं।
तो नाम तो बदल रहा, भारत हो रहा है, कह रहे कि इंडिया जो है वो अंग्रेजों का दिया हुआ नाम था।
हाँ, तो अब यही सब तो कर सकते हैं, वो नाम ही तो आज तक बदले हैं, नाम बदलने में तो ये लोग माहिर हैं, नाम ही बदलते आते हैं। अब बताइए देश का भी नाम बदल रहे हैं क्योंकि इंडिया गठबंधन ने जो है वो नाम रख लिया, तो अब ये इस देश का ही।
तो डरे हुए हैं, गठबंधन से डरे हुए हैं, ये कहेंगे?
अरे डरे हुए हैं, घोसी देखिए ना, घोसी उपचुनाव जो है ये क्या है, सत्ता पक्ष की चुनाव, उपचुनाव ज़्यादातर होते हैं, लोग कहते हैं, मैंने सुना है कि जो चुनावें होती हैं उपचुनाव सत्ता पक्ष का होता है, लेकिन देखिए दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार नहीं, इतने वोटों से जो है घोसी चुनाव समाजवादी पार्टी जीती है।
हाँ।
तो इस ऐसा है। और सुनिए, इसमें जो है कम से कम सौ ऐसे सीटें हैं जो समाजवादी पार्टी हारी है दो हज़ार बाईस में, जिसमें चार सौ, पाँच सौ, सौ, चालीस, पचास ऐसे वोटों पे विधायक ने विधायक जो है चुनाव हारे हुए हैं। थोड़ा ही तीन साढ़े तीन लाख जो है वोटों से पीछे रह गए, नहीं तो समाजवादी पार्टी की सरकार बन रही थी।
लेकिन एक ये तस्वीर जो बाहर निकल के अयोध्या की आती है, आप भी देखते होंगे, हम भी देखते हैं कि अयोध्या में जो है मोदी मय है, योगी मय है अयोध्या। वहाँ आप जैसे संत हैं, कई वीडियोज़ अब देखने को मिल रही है कि यहाँ विरोध भी है, मतलब मोदी में नहीं है अयोध्या।
बिल्कुल नहीं, मोदी में कब तक चलेगा?
मोदी मैं काशी से वो हैं, काशी नहीं है तो यहाँ कहाँ से मोदी मैं होगा। हाँ और क्या, ऐसा कुछ नहीं।
तो अयोध्या में काम की बात करें, अगर चर्चा करें, विकास की बात करें तो क्या विकास हुआ है
विकास की बात करें, काम की बात करें, विकास कुछ नहीं हुआ है, सारी सड़कें खुदी हुई हैं, आप आए हैं और जाके देख लीजिएगा सभी किसी गलियों में। अभी आठ नौ महीना हो गया, मुख्य मार्ग जो है जहाँ पे थ्री व्हीलर तक पलट जाती है, चोट लग जा रहा है कंकड़ों से जो है एक दूसरे पहिए से जो है टकरा के किसी न किसी को कहीं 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 चोट भी लग जा रहा है, थ्री व्हीलर पलट जा रहा है। बरसात हो रही है, बारिश का महीना है, लेकिन सारी सड़कें खुदी हुई हैं अयोध्या में।
अयोध्या में बता रहे हैं।
और क्या रोड मैप है, कैसे काम हो रहा है, साल भर हो गया सभी दुकानदारों को तोड़ दिया गया, उनके रोजगार से बुलडोजर भी चला, उसके बावजूद सड़कों को तत्काल बनाना चाहिए, जल्दी करना चाहिए।
बुलडोजर चला है कई जगह।
इतने श्रद्धालु आ रहे हैं, सावन झूला मेला बीता, कार्तिक मेला आ रहा है, फिर राम जन रामचंद्र जी भगवान का जो है प्राण प्रतिष्ठा होने वाला है, तो जल्दी से कार्य करना चाहिए। तमाम पब्लिक आ रहे, लाखों श्रद्धालु आ रहे हैं, पर्यटकों के लिए कितना असुविधा है इस समय, तो इस सब पे कार्य करना चाहिए। नहीं,
तो पिछली बार भी सरकार रही congress की, Akhilesh yadav की, उन्होंने कुछ कार्य किया यहाँ पे या फिर योगी जी आ रहे हैं वही प्रयास कर रहे हैं?
देखिए Akhilesh yadav जी ने जो है यहाँ पे बहुत ऐसे अनेक कार्य किया था, जैसे अंडरग्राउंड बिजली, अंडरग्राउंड सीवर और पानी, सत्ताईस चेंजिंग रूम, वातानुकूलित कॉम्प्लेक्स और वो जो ड्रामा सेंटर, अस्पताल और भजन संध्या, mp थिएटर, अनेक।
उन्हें तो हिंदू विरोधी बताया जाता है और आप काम गिना रहे हैं अयोध्या में।
अरे अभी भी पत्थर लग रखा है घाट पे, कुछ पत्थरों को तो इन्होंने जो है तोड़वा दिया, चेंजिंग रूम को हटवा दिए, दूसरा जो है वहाँ पे कॉम्प्लेक्स बनवा दिए, केवल बोर्ड लगने की वजह से कि कैसे लगा हुआ है जी।
Akhilesh yadav का बोर्ड।
तो इस तरीके से भी काम चल रहा है, लेकिन सब समय है।
चलिए ठीक है।
हम्म।
तो ये रामदास जी महाराज थे, बड़ी बेबाकी से सभी सारी बात को रख रहे थे, अयोध्या की जो समस्या है वो भी बता रहे थे, और महंगाई से जो देश आमजन तो परेशान ही है, लेकिन ऐसे साधु संत भी हैं जो परेशान हैं, लेकिन ये साधु ऐसे हैं जो नफरती बयान के लिए नहीं जाने जाते हैं। और ये एक मैसेज जो है हमेशा इनकी वीडियोस हम भी देखते हैं और आप भी देखते होंगे कि बड़ा पॉजिटिव वे में जो है बात करते हैं, हिंदू muslim एकता की बात करते हैं, एक अच्छा मैसेज देश में जाता है कि अयोध्या जैसे रा, रामनगरी कह लें, यहाँ से जो मैसेज जाता है तो बड़ा अच्छा मैसेज देशवासियों के लिए रहता है। तो फिलहाल वीडियो में इतना, मिलता है अगले वीडियो में, बने हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।